पंजाब और हर्याना की राजधानी चंडीगड 36 गंटे से अंधेरों में डुबी हुई है जहां सहर में सोमबार रात से ही बिजली संकट जारी है स्थिती ये हो गई है कि लोगों के घरों में लगे इंवर्टर जवाब दे गए हैं वहीं मोबाईल की बैटरी भी खतम होने लगी है जिससे लोग परिशान हैं वहीं एसमा लागू होने के वावजूद बिजली करमचारी हर्ताल को खतम करने के लिए राजी नहीं है ऐसे में चंडीगर प्रसासन ने सेना से मदद की मांग की थी जिसके बाद मिलिटरी इंजिनियरिंग सर्विस की टीम वेस्टर्न कमांड चंडी मंदिर से चंडीगर पहुच गई है और टेकनिकल टीम बिजली सप्लाई को चालू कर रही है हालांकी बताया जा रहा है बिजली सप्लाई को पूरी तरह से दुरुस्त करने में काफी टाइम लग जाएगा उधर इसके विरोध में चंडीगर ट्रांसपोर्ट अंडर्टेकिंग कुछ देर बाद बसो का चक्का जाम करने जा रही है आपको बता दे कि इस मामले को संग्यान में लेते हुए पंजाब एवं हर्याना हाई कोट ने बिजली विभाग के चीफ इंजिनियर को पेश होने के लिए कहा है वहीं जब हाई कोट ने मामले के लिए संग्यान पर चली लंबी बहस के बाद सुनवाई दो बजे तक स्थगित किया है और प्रसासन हाई कोट में दो बजे बताएगा कि विजली सुचारू रूप से चलने के लिए क्या कदम उठाए गए है वहीं अब चंडिगर प्रसासक बनवारी लाल पुरोहित के एडवाईजर ने बिजली करमचारी यूनियन नेताओं की मिटिंग बुलाई है जिसमें करमचारियों की मांगो को लेकर बात हुई लेकिन फिर भी कोई फैसला नहीं आया है